अस्सलाम जी welcome in our another podcast और आज के जो हमारे गेस्ट हैं वो बहुत स्पेशल गेस्ट हैं और मेरे लिए एक ऑनर है कि मैं आज उस शख्सियत के साथ बैठा हूँ कि जिन्हें हम बचपन से टीवी पर देखते आ रहे हैं कि वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं, पाकिस्तान की तरफ से टेस्ट क्रिकेट खेल रहे हैं, वनडे क्रिकेट खेल रहे हैं। पाकिस्तान के डोमेस्टिक क्रिकेट में हम उनको देखते थे कि कभी सेंचुरी चल रही है तो कभी डबल सेंचुरी। तो मेरे लिए ये ऑनर है पर्सनली कि मैं आज खुर्रम मंजूर साहब के साथ यहाँ पर पॉडकास्ट कर रहा हूँ। खुर्रम भाई थैंक यू सो मच आपके टाइम के लिए,
कैसे? बहुत बहुत शुक्रिया भाई।
प्लेजर। और क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है
बस सब ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। अभी कायदम ट्रॉफी फिनिश की है, फिनिश नोट पे, तो वहाँ से आए हैं, अभी वनडे कप की तैयारी चल रही है।
माशाल्लाह। फिनिश नोट पे वनडे कप की तैयारी चल रही है। खुर्रम भाई, इंटरनेशनल क्रिकेट, जो भी बच्चे क्रिकेट खेलते हैं, लड़के क्रिकेट खेलते हैं, उनका एक ख्वाब होता है कि भाई इंटरनेशनल लेवल तक हम जाएं, हम पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करें या जो भी अपना कंट्री हो हम अपने कंट्री को रिप्रेजेंट करें। तो किस तरह से आपकी जर्नी रही कि एक
<coughs> पहले मैं इस तरह बताऊंगा कि अगर मैं आपको ये बोलूं कि नहीं मैं पाकिस्तान खेल के ही सोच रहा था और मैं खेल गया, वो सब ऐसा कुछ नहीं है और ना होता है।
हम्म।
और आ, मेरी स्टोरी ये है कि मैंने ये जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना, मेरी स्टोरी है। देखें, हर इंसान के एक आ, बोलते नहीं है, पहले बोगी लगती है, फिर वो लाइनअप होती है, फिर एंड में इंजन आता है और फिर आपकी गाड़ी चलती है।
हम्म। सही।
तो वो बोगी वाला सिस्टम ये था कि नाइन्टी टू वर्ल्ड कप में मुझे बाखुदा नहीं पता था ये क्रिकेट गेम क्या होता है, पाकिस्तान जीत रहा है हार रहा है। हाँ, वालिद साहब को बहुत शौक़ था और वो रात में उठ के मैच देखते थे, तो हमें स्कूल की वजह से जल्दी सुला देते थे कि सुबह स्कूल जाना है, जल्दी सो जाओ।
सही।
अब रात में मुझे अब्बू कभी खुश खुशी की आवाज़ आ रही है, तालियां बज रही हैं, कभी अब्बू का मूड स्विंग हुआ हुआ कि यार ये अजीब हुआ है ना गुस्से में, तो मुझे समझ ही नहीं आता था ये क्यों है।
हम्म। <laughs> सही।
मतलब अम्मी से मैंने पूछा था ये अब्बू इतने आज खुश खैरियत, हाँ हाँ जीत गए। अच्छा, मुझे नहीं पता जीत गए हार गए, क्या है गेम, क्यों है, क्योंकि हमें बिल्कुल ज़ीरो नॉलेज थी स्पोर्ट्स की।
हम्म। ठीक है
गली में जो इवेंट हो रहा है वो खेलना है।
ठीक है। एज क्या थी उस वक्त आपकी?
यार एग्जैक्ट तो मुझे नहीं पता, मगर बहुत छोटा था।
सही।
और ये आलम था, इससे अंदाज़ा लगा लें कि गली में कोई भी स्पोर्ट्स है ना तो वो खेलना है।
हम्म।
अब उस टाइम मलीर में जो स्पोर्ट्स होते थे, मैं ओन करता हूँ मलीर से, क्योंकि देखें आ, मैं मलीर में रहता था और अभी भी मैं जाता हूँ जब भी मौका मिलता है।
सही। क्या बात है।
साबिर कॉलोनी एच एरिया, ये मेरे इलाके का नाम था जहाँ मैं रहता था, और H seventy five house number था।
एच सही। एच सेवेंटी
तो गली में एक मिसाल दे रहा हूँ कि कंचे हो रहे हैं, कोना कोना है, छुपन छुपाई, ये मारम पिटी, ये वहाँ के बेसिक गेम थे और यही गेम होते थे।
सही। पूरे कराची के हैं ये, कॉमन है।
हाँ, हमने हमने ये देखा, हम ये खेलते हुए बड़े बड़े हुए।
ठीक है।
और उसमें भाई अब क्रिकेट क्रिकेट चल रही है गली में भाई बैट बॉल कोई ले आया तो पहली बात तो ये बैट बॉल हर किसी के पास होता नहीं था।
हम्म।
तो जो लाया उसको पहले बैटिंग करनी है, अगर उसको बैटिंग का शौक है, अगर बॉलिंग है तो बॉलिंग।
फ़र्स्ट उसकी है।
तो वो जर्नी वहाँ से शुरू हुई, मेरे घर के बिल्कुल सामने खाली प्लॉट था।
हम्म।
उसको अमूमन गली वाले कचरे खाने के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, ये कॉमन चीज़ है।
सही।
तो वो उस प्लॉट की एक जर्नी है जहाँ से आ, हमारे गली में रहता था फ़ाइन, तो उसके पास एक बैट और बॉल होती थी।
हम्म।
तो हमारे पास तो बैट बॉल भी नहीं होता। पहले खिड़कियाँ आती थी लकड़ी की, तो उसके जो लकड़ी के फट्टे होते थे ना साइड वाले, अगर एक फट्टा टूटा हुआ मिल गया तो वो बैट था हमारा हमारा।
<laughs> सही।
और उसी में अब बॉल नहीं है, बॉल किस तरह बनानी है, थैलियाँ होती थी पहले घरों में, अब थैलियों का रुझान नहीं है कि बहुत सारी जो शॉपिंग बैग होते थे वो घर में वालदा थोड़ी सी जमा करके रख लेती कि काम आ जाएंगे कोई चीज़ डाल के रखने में, देने में, ले जाने में।
सही।
तो वो निकाली आठ दस थैलियाँ, उसको गुच्छा सा बनाया और उसके ऊपर रबड़ बैंड चढ़ा ली, ये बॉल बन गई।
हम्म। क्या बात है।
तो ये बैट बॉल की हमारी जर्नी यहाँ से शुरू हुई। उस प्लॉट में खेलना, उस प्लॉट से फिर वो आगे आहिस्ता आहिस्ता गली की टीम बनी। गली की टीम के अंदर वो गली के दस लड़के होते थे। अच्छा ग्यारह ग्यारह का हमें नहीं पता था, दस लड़के होते थे।
सही।
और हमारा जो गली में कोई भी जो जिसका बड़ा कद होता था, हमारा पड़ोसी था आतिफ, वो मेरा अच्छा दोस्त भी है, तो उसको कैप्टन बना दिया क्योंकि वो कद में बड़ा था। बराबर वाली गली के लड़कों से मैच। अच्छा शर्त यही होती थी कि बराबर वाली गली के अंदर जो लड़के रहते हैं ना, उन्हीं के लड़के आएंगे और सबका पता होगा, बाहर का कोई नहीं हो गया।
हम्म। हम्म बाहर का कोई नहीं हो।
उस टाइम एक रुपए की बहुत वैल्यू होती थी।
सही।
टोयो का गिलास होता है पानी का, अब पता नहीं आते नहीं आते, अब तो पचास हज़ार कंपनियां हैं गिलास की।
हम्म।
टोयो का गिलास सबसे महंगा और सबसे अच्छा होता था।
सही।
तो वो पानी का एक गिलास दस रुपए का आता था।
ओ।
उस गिलास की जंग होती थी कि भाई ये गिलास जीतना है।
सही।
तो वो जर्नी वहां से शुरू, आपने बोला ना कहाँ से आपका शुरू हुआ, तो वो गिलास जीतना है, ना बैटिंग का पता, ना बॉलिंग का पता, ना मैं खेलूंगा ना खेलूंगा ना पता, ये पता था गिलास आएगा गली में।
सही। ठीक है।
तो ये जर्नी है हमारी,
उस वक्त गली के लिए खेलते थे।
बस गली के लिए था कि जीतना है, जिताना अपनी गली के लिए। उस टाइम ये शौक भी था, चौदह अगस्त है गली सजाना है।
सही।
अब गली में झाड़ू में भी लग रही है, हर घर से पौधे मांग रहे हैं, भाई गली सजानी है तो पौधे दे दें, चंदा मांग के लड़ियाँ लगाई, पाकिस्तान के झंडी लगी हुई है, और जहाँ ज़्यादा पैसे बचाने होते तो डोरी लगाई, खुद ही लई से लगा रहे हैं ताकि पैसे बच जाएं।
हम्म। सही।
तो वो एक अच्छी जर्नी, खूबसूरत जर्नी है जो मैं शायद कभी मैं नहीं भूल सकता।
सही। और वो मिसिंग है वो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं।
और वो चीज़ आज के ज़माने में मिसिंग है, बिल्कुल गायब है।
ये आख मेरे ख्याल से जो हम नाइन्टीज़ किड्स हैं लेट नाइन्टीज़ वाले बस उन उन्होंने वो चीज़ देखी है कि लई खुद बनाना फिर उससे झंडियाँ लगाना डोरी पे।
हाँ। लई बनाना, घर में लई बनवाना और उसके बाद झंडियाँ खरीद के लाना, डोरी, फिर डोरी को लगा के, अब गली में अगर वो आठ लड़के एक्टिविटी कर रहे हैं ना तो सब झंडी लगा रहे हैं, एक लई लगा के दे रहा है, दो झंडियाँ लगा रहे हैं, एक उधर से पकड़ा एक इधर से पकड़ा हुआ है।
हम्म।
तो एक वो उस टाइम तो बहुत हेक्टिक लगता था मगर बहुत खूबसूरत थी, और वो चीज़ मिस है अब, बल्कि मिस क्या है ही नहीं।
बहुत खूबसूरत थी। मिस है इस वक्त। बिल्कुल।
बस का सफ़र आज तो माशाल्लाह अल्लाह सबको दे, 90% लड़का अपनी कन्वेंस से आता है, बाइक हो, गाड़ी हो, कार हो, बस से भी आते हैं तो बसें भी बेहतर हो गई।
बिल्कुल ऐसे ही है।
पहले तो पता ही नहीं होता था, वो फोर सीटर में जा रहे हैं, बसें छत पे लेट गए, अलाउ नहीं है जी, बैग है तुम्हारे साथ, चलान कट जाएगा, ऊपर लेट जाओ और दिखेगा तो चलान तुम ही भरोगे।
बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म।
अब ऊपर वो कीले निकली नहीं, अब ऊपर लेट के जा रहे हैं, उसमें कपड़े भी फट रहे हैं, जिस्म में भी लग रही हैं, मगर जाना है जी असगर अली शाह प्रैक्टिस पे, तो वहाँ तक आप लेट के, उस टाइम लालू खेत बना हुआ नहीं था, तो वो मलीर से सेवन स्टार का रास्ता अब्दुल्ला कॉलेज तक का डेढ़ से पौने दो घंटे का होता था।
सही। हम्म। ओ।
तो वो आप ऊपर लेट के कि मेरे कपड़े भी ना फटे, मेरे को भी ना चोट लगे, क्योंकि कि अक्सरियत में कीलें निकली होती हैं, ऊपर इतना क्लियर नहीं होता। तो वो एक खूबसूरत जर्नी है जिससे आप डेवलप होते हो, मेंटली मजबूत होते हो, फिजिकली मजबूत होते हो, और हर लड़के की जर्नी है और हर हर चीज़ की जर्नी है।
क्या बात है। क्या बात
तो वो मेमोरीज हैं जो आपको बिल्ड करती हैं, बेसिकली आपकी कहानी को बिल्ड करती है।
बेसिकली।
आज जहाँ भी हूँ, जो भी हूँ, उस परवरदिगार का शुक्रगुजार हूँ और अल्लाह ने सोच से बढ़ के दिया और दे रहा है। मगर एक चीज़ बिल्कुल क्लियर है कि मेहनत के अलावा कुछ भी चीज़ ना आपको आपकी मंजिल तक नहीं लेके जा सकती।
माशाल्लाह। ओ क्या बात है।
अगर आप मेहनती नहीं हो, अगर आप फोकस्ड नहीं हो, अगर हाँ, अगर आप ऑनेस्ट नहीं हो, सबसे पहली चीज़ आप अपने आप से ऑनेस्ट हो।
क्या बात है। किसी भी फ़ील्ड में। हम्म।
लोग इस चीज़ को गायब कर देते हैं कि हाँ यार ये फील्ड है मेरी, खेल जाऊंगा, बन जाऊंगा, वहाँ पहुँच जाऊंगा।
हम्म। क्या बात है।
नहीं, अपने आप से ऑनेस्ट से ये पूछो ऑनेस्टी से कि मैं क्या इस फील्ड के लिए सूटेबल हूँ, मेरे में कितनी एबिलिटी है, कितने काम की ज़रूरत है, मुझसे अगर अगला दस कदम आगे ना तो वो किस वजह से आगे, यहाँ नोट किया जाता है वो दस कदम आगे मैं कैसे पहुँचूँ।
हम्म। हम्म। सही। क्या बात है। हम्म।
यार उसके दस कदम में उसको दस साल लगे, बहुत डीप है हर चीज़। मगर आजकल इतना, एक तो एडवांस भी हो गया थोड़ा सा, मगर ना मेरा ये मानना है आज भी वही कामयाब है जो जिसको हम क्रिकेटिंग लैंग्वेज में कहते हैं रगड़ा खा के आता है, जिसको बोलते हैं ना बड़े बूढ़े पक के आया है।
ओ। जिसे इकबाल कहते हैं कि दाना खाक में मिलकर गुल गुलजार होता है।
हाँ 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 ये तो आप जब तक पकोगे नहीं ना खाना।
क्या बात है।
अच्छा ये बताएं, हांडी घर में बनती है, कच्ची हांडी अम्मी या आपकी बेगम दे दें, आप खाओगे?
हम्म।
वक्ती तो शायद दिल रखने के लिए बोलो "हम्म, अच्छी है, मगर आप बोलोगे मज़ा नहीं आया आज मुझे।
हम्म।
मगर जो पकी हुई जायकेदार हांडी होती है जिसमें टाइम लगता है, जिसमें बोलते हैं, यार दो ना, भूख लग रही है यार, कब आएगा खाना यार, भूख लग रही है दो ना यार।
सही। हम्म। क्या बात है, क्या बात क्या बात है।
उसके बाद जब वो खाना सही पक के आता है, उसका टेस्ट, उसका मज़ा, घर वालों का प्यार, फैमिली के साथ बैठ के खाना, वो एक लज्जत कुछ और होती है, वो आपकी सेहत को भी अच्छा करता है। तो इसी तरह हर शोबे में आपको बहुत रगड़ा लगना है, तब आप जाके एक पहाड़ की सूरत में सामने आते हो।
क्या बात।
दो लोग देखते हैं चोटी को, ओ जी वो रही, मगर उस तक पहुंचने के लिए शुरुआत ज़मीन से ही करनी है।
हम्म।
मगर उस तक पहुंचने के लिए ज़मीन पे से वहां तक जाने की जो जर्नी है ना, वो बहुत रगड़े वाली है। और जिसने रगड़ा नहीं खाया ना, वो मैं बोलता हूँ मेरी पर्स मेरा ये मानना है कि ऐसा नहीं है कि नहीं है, वंस इन अ ब्लू,
सस्टेन नहीं कर सकता वो। हम्म।
लाखों करोड़ों में तीन चार दस की परसेंटेज होगी, मगर मेरा ये मानना 99.9% फ्लॉप होने की रीज़न जो होती है वो उसका अपना डिसऑनेस्टी होती है।
हम्म।
आप अपने आप से ऑनेस्ट हो।
सही, बिल्कुल।
रात को जब लेट होना पता यार आज मैंने इतनी प्रैक्टिस की, आज मैंने ट्रेनिंग इतनी की, आज मैंने ये गलती है कि कल मुझे ये नहीं करना। प्लान होता है हर काम का, हर चीज़ का, बिजनेस का, खेल का, शोबिस का, हर किस्म के लोग हैं और बड़े खूबसूरत लोग हैं।
हम्म। बिल्कुल।
अच्छा, लोग ना मुश्किल अपने आप को खुद बनाते हैं
हम्म। सही।
किसी को देख के, यार तलहा जो है ना यार बड़ा आगे गया भाई, इसको नहीं छोड़ना या इसको बीट करना।
हम्म।
तलहा किसी वजह से आगे गया है, उसका वर्क एथिक्स बहुत अच्छा है, उसकी ऑनेस्टी बहुत अच्छी है, उसको उसकी कमिटमेंट बहुत अच्छी है।
हम्म।
एक मिसाल दे रहा हूं, चीनी नहीं खानी तो नहीं खानी,
हम्म। नहीं खानी, पीनी भी नहीं है।
देखनी नहीं है, खाना पीना सूंघना तो दूर की बात है।
<laughs> सही सही सही
ये स्पोर्ट्स की है ना, ऐसा नहीं हमें मिसाल मैंने इसलिए दी क्यों हम, मैंने जिस तरह मैं शुगर हम लोग अवॉइड करते हैं, क्यों हम लोग को वो थोड़ा सही नहीं होता, फैट लेवल बढ़ता है, हमारा फिटनेस टेस्ट होता है, फैट लेवल टेस्ट होता है, हर चीज़ का टेस्ट होता है, तो हमें उस चीज़ को मेंटेन, ऐसा नहीं हम शुगर नहीं खाते, हम खाते हैं भाई, क्यों अल्लाह की दी हुई नेमत है, खाना चाहिए।
सही, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म। हम्म।
कोशिश करते हैं फ्रूट शुगर ले लें फ्रूट की सूरत में।
हम्म।
तो इस तरह अपने आप से सबसे पहले ना ऑनेस्टी, वो बहुत ज़रूरी, कोई भी फील्ड हो, मेरा ये मानना है, हो सकता है मैं गलत हूँ क्योंकि मैं प्रैक्टिकल आदमी हूँ, मैं कभी भी ना रियलिटी को ना बोलता नहीं हूँ कि नहीं यार नहीं इससे मुंह फेर लो ये झूठ है।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल। बेसिकली आप जो बात कह रहे हैं उस पर भी मुझे एक अल्लामा इकबाल की सेइंग याद आ रही है कि तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो मन, अपने मन में डूब के पाजा सुराग जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन।
हम्म।
तो जो आप बेसिकली बात कर रहे हैं कि हॉनेस्ट अपनी ज़ात से इंसान हो, तो बिल्कुल ऐसा ही है।
यार तलहा इसमें सबसे बड़ा फायदा क्या है मेरा है।
हम्म। बिल्कुल ऐसा ही है,
अब अब आप पूछेंगे किस तरह मेरा है ऑनेस्टी, कम से कम आप अल्लाह ना करे कोई रिजेक्ट हो, और मेरा ये मानना है हर सक्सेस के पीछे रिजेक्ट का फॉर्मूला होता है, तो आप सक्सेस सक्सेस होते हो।
बिल्कुल ऐसा ही है। There is rejection, बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे।
तो आप फिर बोलते हो नहीं यार इसमें कसर थी, थी, ये ये कसर थी जो मुझे यहाँ तक नहीं पहुँच पाया मैं।
ये गलती रह गई। हम्म।
ये मामला थे जो मैं इस आदमी से या इस सीट से या इस पोजीशन से मैं पीछे रह गया, क्यों? उसके पीछे ये रीज़न होता है और वो आपको पता होता है। हाँ इसकी तैयारी थी?
हम्म।
नहीं। हाँ अगर थी तो वो शायद अल्लाह ने उस टाइम आपके लिए नहीं रखी, उसमें कोई बेहतरी होगी।
बिल्कुल।
मगर मेरा ये मानना है, अगर आपकी तैयारी थी, अगर आप सही थे, आपकी पाथवे सही थी, तो मेरा ये मानना है जब महीने के आखिर में आप इंसान से तनख्वाह मांगते हो कि भाई मेरा महीना हो गया तनख्वाह दो, तो वो तो देने वाली ज़ात है, क्यों नहीं देगी?
हम्म। हम्म। क्या बात
वो तो बैठे ही देने के लिए। अल्लाह खुद बोलता है भाई तुम मुझसे मांग के तो देख।
क्या बात है।
हाँ हमारा अपना ईमान है, हाँ यार अच्छी बात है, हम बीइंग अ मुस्लिम कि यार अल्लाह से मांगना चाहिए, मगर लोग इस चीज़ को फॉलो बहुत कम करते हैं इन चीज़ों को, बहुत मुश्किल चीज़ है ये।
हम्म। बेसिकली तवक्कल की बात कर रहे हैं आप।
यकीन रखना, यकीन रखना कि जैसे मगरिब के बाद अंधेरा होता है,
क्या बात है। हम्म।
वो हमें पता है, हम सो भी रहोगे हमें पता है आँख खुलेगी ना, अब मैं साढ़े छः सो रहा हूँ तो सात बजे अंधेरा हो चुका, अब मैं आँख खुली साढ़े सात बजे, मुझे पता है अंधेरा होगा, मैं उसी दिमाग से उठूंगा। तो कहने का मतलब वो बिलीव जो है ना अल्लाह पे लाना है अपनी मेहनत के साथ।
हम्म। क्या बात
ऐसा नहीं है कि आप जी आप अल्लाह देगा और बैठे हैं जी सोफे पे, अल्लाह तभी देगा जब आप मेहनत करोगे भाई। वो देख रहा है, वो पूरी दुनिया को दे रहा है, वो उसको भी दे रहा है जो मुसलमान नहीं है, वो मेहनत जो कर रहा है, जो पत्थर में कीड़ा है उसको भी रिज़्क दे रहा है।
क्या बात है। हम्म, जो उसे नहीं मानता, बिल्कुल ऐसा ही है।
तो आपकी मेहनत और यकीन अल्लाह पे कि हाँ यार उस परवरदिगार को तो पता है ना मैं मेहनत कर रहा हूँ, शायद कम ज़्यादा हो, मगर अल्लाह मेरी मदद कर, मुझे आसानियाँ पैदा कर, मुझे हिम्मत दे।
बिल्कुल ऐसा ही है। क्या बात है। क्या बात है।
और इस चीज़ पे बिलीव आजकल बहुत कम है।
हम्म।
आजकल है एक तो ये फ़ोनों ने बड़ा काम ख़राब किया, फ़लाने को फ़ोन कर दो, उससे मिल लो, उसकी बैठक में चले जाओ, ये बहुत गलत कॉन्सेप्ट है।
हम्म।
आपको वक्ती फ़ायदा होता है, ऐसा नहीं है नहीं होता, होता है भाई, सब जगह होता है, मगर भाई आपको इन दी एंड मेहनत करनी है।
हम्म।
आप शायद पहुंच भी जाओ, अंदर तो आप नहीं करना है ना, आप फिर डेम, वो बोलते हैं ना डेमोन्स्ट्रेट कैसे करोगे, तभी करोगे जब आपका पीछे जिसको हम बोलते हैं रगड़ा खाया हुआ है, प्रिपरेशन हुई हुई है, धक्के खाए हुए हैं, हज़ारों टेंशन, हज़ारों चीज़ें देखी हुई हैं, हज़ारों दरवाज़ों से गुजरे हो तो इस मौके पे पहुंचे हो।
लॉन्ग रन में बिल्कुल। हम्म। सही। हम्म। क्या बात है।